हे गाइस, welcome और welcome back to my channel Deepika Style और मैं हूं दीपिका। Kaise hai aap sabhi लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूं वो है टूटी फ्रूटी की रेसिपी। ये टूटी फ्रूटी मैंने कच्चे पपीते से बनाई है। मैंने आप लोगों के साथ एक और वीडियो शेयर की थी जिसमें मैंने तरबूज के छिलके से टूटी फ्रूटी बनाना बताया था कि अगर आपके पास रॉ पपाया नहीं है तो आप तरबूज के छिलके से भी बना सकते हैं। बट यहाँ पर मेनली जो टूटी फ्रूटी बनती है वो कच्चे पपीते से ही बनती है। तो ये रेसिपी मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ और अगर आपको तरबूज के छिलके वाली रेसिपी देखनी है तो वो मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दूँगी, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए फिर टूटी फ्रूटी बनाना शुरू करते हैं और वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखना। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। तो टूटी फ्रूटी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कच्चे पपीता लिया है जिसको ऐसे पीसेस में कट कर लिया है और इसका ऊपर का जो भाग होता है, छिलका होता है, उसको निकाल दिया है। और अब यहाँ पे आप ये देख रहे होंगे इसमें ऊपर भी सफ़ेद सफ़ेद ये जो है इसको हम निकाल देंगे। ये कड़वा होता है तो खाने में टेस्टी नहीं लगेगा। तो चलिए पहले इसको छील लेते हैं। तो ये देखिए इसको ऐसे छीलना है, मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसका ऊपर ऊपर का जो हिस्सा है वो निकाल दिया है और इसका छिलका भी निकाल दिया है। और ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में हमें कट करना है टूटी फ्रूटी के जैसे। तो चलिए हम बाकी भी पपीते को ऐसे ही काट लेते हैं। तो ये देखिए सारे पपीते को मैंने ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। ज़्यादा छोटा-छोटा नहीं करना है, इतना ही रखना है। तो इन सभी पपीते को हमने काट लिया है। प्रोसेस सेम है, बस थोड़ा सा अलग है तरबूज के छिलके की टूटी फ्रूटी में और कच्चे पपीते की टूटी फ्रूटी में। तो अब मैंने यहाँ पे एक बर्तन लिया है, उसमें ये सारी कच्चे पपीते जो काट के लिए थे उसको डाल देंगे। और यहाँ पे मैं पानी डाल रही हूँ इसको बॉईल करने के लिए। तो दो गिलास मैं यहाँ पे पानी डाल रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसको पानी डाल दिया है इसमें। अब मैं इसको गैस पे रख देती हूँ बॉईल करने के लिए और 10 से 15 मिनट तक हमें अच्छे से इसको बॉईल करना है जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। तो इसको हम बॉईल कर लेते हैं पहले अच्छे से।
तो 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और अच्छे से ये पक चुकी हैं। ये देखिए आप पपीते को ट्रांसपेरेंट दिखने लगा है, ये आप देख सकते हैं। तो इसको हम पाँच मिनट के लिए और इसको बॉईल कर लेते हैं। तो ये देखिए पपीता अच्छे से पक चुका है और बहुत बढ़िया तरीके से बॉईल हो चुका है और सॉफ्ट भी हो चुका है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए बहुत अच्छी तरह से ये सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम इसे एक छलनी में छान लेते हैं, इसका पूरा पानी हम रिमूव कर देंगे और इसको एक छा छलनी से छान कर ठंडा कर लेंगे। तो ये देखिए एक छलनी से मैंने इसको छान लिया है और पूरा पानी जो भी था उसका रिमूव कर दिया है। अब इसको ठंडा कर लेते हैं थोड़ी देर के लिए, ताकि इसका पानी जो भी एक्स्ट्रा होगा इसमें तो ये रिमूव हो जाए। तो चलिए फिर नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं।
तो अब मैं यहाँ पे एक बड़ी कटोरी भर के शुगर ले रही हूँ। तो शुगर सिरप हमें बनाना है, तभी जो हमने टूटी फ्रूटी बना रहे हैं हम, उसमें तभी थोड़ा सा मिठास आएगा। तो शुगर सिरप को पहले हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बर्तन लिया है जिसमें हमें शुगर सिरप बनाना है। तो ये शुगर मैं इसमें डाल देती हूँ और साथ ही साथ मैं इसमें डेढ़ गिलास पानी डालूँगी। तो यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया है और गैस पे मैंने इसको चढ़ा दिया है शुगर मेल्ट होने तक। तो ये देखिए शुगर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसमें जो रॉ पपाया काट के रखा हुआ था उसको ऐड कर देंगे। तो ये देखिए सारा मैंने ऐड कर दिया है। अब हम इसमें भी शुगर सिरप में भी हमें इसको कम से कम 10 से 15 मिनट तक इसको बॉईल करना है, ताकि जो शुगर की मिठास है वो इसमें टूटी फ्रूटी जो हम बना रहे हैं उसमें आ जाए। तो हम इसको अच्छे से 10 से 15 मिनट तक के लिए, जब तक पानी जो हमने डाला है वो आधा ना हो जाए। तो ये देखिए बॉईल आना शुरू हो चुका है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि पानी बिल्कुल आधा हो चुका है और अच्छे से इसमें शुगर सिरप एब्जॉर्ब हो चुका है। तो अब हम इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको दो भागों में डिवाइड किया है। तो दो भागों में इसलिए मैंने डिवाइड किया है क्योंकि अब हम इसमें डालने वाले हैं फूड कलर। तो मेरे पास दो ही फूड कलर अवेलेबल हैं, एक ऑरेंज कलर और एक रेड कलर। आपके पास जितने भी हैं तो आप उस हिसाब से उसको डिवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो भागों में ही डिवाइड किया है इसको।
तो अब हम इसमें डालेंगे एसेंस की कुछ बूंदें। तो यहाँ पे मैं वनीला एसेंस डाल रही हूँ, जिससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्रेगनेंस आएगा, बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी और टेस्ट में भी बहुत अच्छा लगेगा। तो वनीला एसेंस मैंने इसमें डाल दिया है। अब अब एक स्पून की मदद से मैं इसमें अच्छे से मिला देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने दोनों में अच्छे से वनीला एसेंस अच्छे से मिला दिया है, ये देखिए। तो अब बारी आती है फूड कलर की। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले रेड कलर ऐड कर रही हूँ। रेड कलर ऐड करने के बाद मैं इसमें अच्छे से मिक्स कर देती हूँ पहले। ये देखिए कितना सुंदर कलर है ये, कितना अच्छा लग रहा है। अब मैं नेक्स्ट यहाँ पे ऑरेंज कलर डाल रही हूँ। ये यहाँ पे मैं मिला देती हूँ इसको एक स्पून की मदद से। वाह, रेड कलर और ऑरेंज कलर दोनों कितने मस्त लग रहे हैं कलर। ये देखिए दोनों को अच्छे से मैंने मिला दिया है। अब हम इसको ढक के छः से सात घंटे के लिए हमें इसको ऐसे ही डले रहना देना है, ताकि शुगर की जो मिठास है वो इसमें आ जाए, शुगर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए और कलर भी अच्छे से इन पे आ जाए, तभी टूटी फ्रूटी में अच्छे से कलर दिखेंगे। तो या तो आप ओवरनाइट के लिए रख सकते हैं इनको, या तो छः से सात घंटे के लिए आप इनको अलग रख सकते हैं ढक के। तो इसको मैं अलग रख देती हूँ ढक के। तो ये देखिए छः से सात घंटे होने के बाद कलर भी इसमें अच्छे से एब्जॉर्ब हो गया है और शुगर सिरप भी अच्छे से एब्जॉर्ब हो गया है। अब हमें इनका पानी जो एक्स्ट्रा इसमें है वो रिमूव कर देना है। तो छलनी की मदद से मैं इसका पानी रिमूव कर देती हूँ और हमें इनको सुखाना है, तभी टूटी फ्रूटी ये बनेगी। तो पहले पानी इनका रिमूव कर देते हैं। तो ये देखिए दोनों टूटी फ्रूटी का जो एक्स्ट्रा पानी था उसमें जो एक्स्ट्रा शुगर सिरप था उसको रिमूव कर दिया था। और यहाँ पे मैंने एक प्लेट में एल्यूमिनियम फॉइल का यूज़ किया है और उसके ऊपर मैंने टूटी फ्रूटी को अच्छे से फैला दिया है ताकि ये अच्छे से सूख जाएं। तो एल्यूमिनियम फॉइल का मैंने इसलिए यूज़ किया है ताकि जो टूटी फ्रूटी हैं वो प्लेट में ना चिपकें और इजीली हम इनको निकाल सकें। तो अब हमें इनको अच्छे से सुखाना है। तो अच्छे से तेज़ धूप में हमें इनको सुखाना है। तो आठ से दस घंटे इसको सुखाने में लगेंगे। जब आप सुखाते हैं तो एक दो घंटे के बाद इसको थोड़ा सा हमें फिर से दोबारा ऐसे हाथ चला के फैला देना है ताकि नीचे जो भी मॉइस्चर हो वो भी सूख जाए अच्छे से। तो इनको पहले हम सुखा देते हैं, फिर मैं आपसे मिलती हूँ।
तो ये देखिए, अच्छे से धूप में सुखाने के बाद ये टूटी फ्रूटी बिल्कुल तैयार हैं। ये देखिए, बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, क्योंकि हम इनको स्टोर करके रखेंगे तो मॉइस्चर होगा तो ये ख़राब हो जाएंगे जल्दी। और कलर भी देखिए बहुत ही बढ़िया आया है, ये ऑरेंज कलर और रेड कलर। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें इसको। तो यहाँ पे दोनों कलर की टूटी फ्रूटी को मैंने अलग-अलग बाउल में निकाल लिया है। ये देखिए कितनी मस्त टूटी फ्रूटी बनके तैयार हैं। आप केक में इजीली इसको डेकोरेट कर सकते हैं और बच्चे भी बहुत प्यार से खाते हैं टूटी फ्रूटी, बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। मेन जो टूटी फ्रूटी होती है वो कच्चे पपीते से ही बनती है। मैंने आपको तरबूज के छिलके से भी बताई थी, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। तो आप एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें और मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें मेरी वीडियो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर कोई एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।